बहुत सारे लोग अपने गार्डन में गुलाब के पौधे ग्रो करते हैं और काफ़ी सारे लोग इनमें से अपने गुलाब के पौधे को ग्रो करने में बहुत सारी गलतियाँ भी करते हैं। तो कुछ ऐसी टिप्स, important tips मैं आपको गुलाब के बारे में बताऊँगा जो आपको ग्रो करते टाइम ध्यान में रखनी है। और अगर आप ये टिप्स फॉलो करेंगे तो आपका प्लांट जो है गुलाब का वो बहुत ही अच्छी तरीके से ग्रोथ करेगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से फ्लावरिंग करेगा। तो चलिए शुरू करते हैं फ्रेंड्स। मेरा नाम अक्षय है और मैं आप सब लोगों का the right gardening YouTube channel में स्वागत करता हूँ। देखिए, rose gardening एक ऐसी चीज होती है जो काफी लोग करना चाहते हैं अपने गार्डन में, लेकिन बहुत सारी चीजें कुछ लोग इग्नोर कर देते हैं जिसकी वजह से उनका जो गुलाब का पौधा है वो खराब होना शुरू हो जाता है, या उसमें बहुत अच्छी तरीके से फ्लावरिंग नहीं आती, या तो उनका पौधा डायरेक्टली मर ही जाता है। मेरे सामने आप ये दो गुलाब के पौधे देख रहे हैं। ये दोनों के दोनों करीबन दो साल पुराने पौधे हैं और मैं काफ़ी अच्छे से इनका ध्यान रखता हूँ, काफ़ी अच्छे से इनकी ग्रोथ हो रही है और ये काफ़ी हेल्दी भी हैं और इनकी फ्लावरिंग भी ठीक ठाक होती है। ये देखिए ऊपर अभी इसमें एक फ्लावर आया हुआ है, ये वैसे काफ़ी अच्छी फ्लावरिंग करता है। इसमें गुच्छे में छोटे छोटे गुलाब के फूल आते हैं, बहुत अच्छी तरीके से फ्लावरिंग करते हैं दोनों ही प्लांट ही। तो देखिए, rose gardening में आपको सबसे पहले तो ये ध्यान रखना पड़ेगा कि आपकी गुलाब की जो पौधे की क्वालिटी है वो अच्छी है कि नहीं है। देखिए, ये वाले जो मैं पौधे हैं ये बहुत छोटे लाया था, मैं लगभग छोटी सी पौध लाया था बीस बीस रुपए की, नर्सरी से आराम से मिल जाती है। आप किसी भी लोकल नर्सरी में जाएँ और नर्सरी वाले को बोलें कि मुझे गुलाब की पौध चाहिए, पूरा पौधा नहीं चाहिए, क्योंकि पौध को जब आप ग्रो करते हैं तो आपको पता है कि आपका प्लांट छोटे से आपने खुद बड़ा किया है तो आपका पूरा कंट्रोल रहता है उस पर, और इसकी वजह से आपकी जो गुलाब की क्वालिटी होती है प्लांट की वो बहुत बढ़िया होती है। तो कोशिश करिए कि छोटे से बड़े को गुलाब को आप ग्रो करें। उसके बाद आप इसको अपने मनचाहे गमले में लगा सकते हैं। मैंने ये 10-10 इंच के मिट्टी और सीमेंट के गमले में इन पौधों को लगाया हुआ है और इसमें जो मिट्टी आप देख रहे हैं वो मैं एक मिक्सचर फॉलो करता हूँ पॉटिंग मिक्स का, जो गुलाब के पौधों के लिए काफ़ी अच्छा अभी तक प्रूव हो रहा है मेरे लिए, तो वो मैं मिक्सचर आपको उसकी परसेंटेज बता देता हूँ। देखिए, गुलाब के जो <clears throat> पौधा है उसकी सारी की सारी जो जान है उसकी मिट्टी में होती है, क्योंकि ये काफ़ी डिमांडिंग प्लांट होता है। इसको फूल खिलने में और लीफी ग्रोथ करने के लिए काफ़ी एनर्जी की ज़रूरत होती है और वो सारी की सारी जो ताकत है वो एक कंस्ट्रेंट वे में आपको इस प्लांट को देनी है, क्योंकि ज़मीन में लगा जो गुलाब का पौधा है वो तो जड़ें अपनी दूर दूर तक फैला सकता है ज़मीन में और न्यूट्रिएंट्स को एब्जॉर्ब कर सकता है, लेकिन 10 इंच के इस गमले में इतनी सी ही जगह है आपके प्लांट को जो न्यूट्रिएंट्स मिल सकते हैं। तो मैं रेशो आपको बता देता हूँ, आप इसमें कोई भी फोर्टी परसेंट ऑर्गेनिक सॉइल ले लीजिए, गार्डन की सॉइल ले, ले सकते हैं या बालू मिट्टी नर्सरी से मिलती है वो लेके आ सकते हैं, और उसको 40% उसमें आप मिक्स कर सकते हैं कोई भी ऑर्गेनिक मैन्योर। मैं वर्मी कंपोस्ट या गाय के गोबर की खाद इस्तेमाल करने की सलाह दूँगा आपको। बाकी जो बचा हुआ 20% है उसमें आप डाल दीजिए बोन मील। देखिए, बोन मील में डालने के लिए इसलिए कह रहा हूं क्योंकि वो एक ऑर्गेनिक सोर्स है फॉस्फोरस का और कैल्शियम का, और गुलाब को इन दोनों न्यूट्रिएंट्स की फ्लावरिंग के लिए बहुत ज्यादा जरूरत है। तो ये एक बेसिक टिप्स, टिप है जो आप rose gardening में यूज़ शुरू शुरू में करेंगे। देखिए, अब आपने गुलाब अपने लगा दिए गमले में। अब आपने इसको ऐसी लोकेशन पे रखना है जहाँ पे कम से कम इसको पाँच से छह घंटे की धूप हर मौसम में मिले, गर्मियों में भी और सर्दियों में भी। देखिए, अब नर्सरी में जो गुलाब के पौधे आने लग गए हैं वो तकरीबन हाइब्रिड वेराइटीज ही आती हैं सारी। तो अब मौसम का बहुत ज़्यादा फर्क रहा नहीं। मेरे जो ये प्लांट्स आप देख रहे हो सामने, ये दोनों ही मौसम में फ्लावरिंग करते हैं। शुरू शुरू में क्या होता था, जब आप नर्सरी से गुलाब के पौधे लाते थे तो उनका ग्रोइंग सीजन या हैवी फ्लावरिंग सीजन जो होता था वो सर्दियां होता था। अभी भी वैसा ही होता है, सर्दियों में गर्मियों के मुकाबले बहुत अच्छी तरीके से फूल आते हैं और बहुत ज़्यादा फूल आते हैं। लेकिन गर्मियों में पहले क्या होता था, गुलाब के पौधे झुलसती गर्मी में मर जाते थे, लेकिन अब ये प्लांट्स मरते नहीं हैं क्योंकि वेराइटीज अब हाइब्रिड आने लग गई हैं, तो बहुत ज़्यादा वो वेदर को अडेप्ट कर लेती हैं अपने हिसाब से। तो ऐसी लोकेशन पे रखिए जहाँ पे पाँच से छः घंटे की धूप इसको डायरेक्ट मिले और आपका जो रोज़ है वो बहुत अच्छे तरीके से plant ग्रोथ करेगा। अब बात कर लेते हैं पानी की। देखिए, पानी जो है वो गुलाब में बहुत इंपॉर्टेंट होता है क्योंकि गुलाब मैंने जी जैसे कि आपको बताया है काफ़ी डिमांडिंग प्लांट है, तो इसको अगर आप रेगुलरली वाटरिंग नहीं करेंगे तो इसमें ग्रोथ नहीं होगी और फ्लावरिंग तो बिल्कुल भी नहीं होगी। देखिए, वाटर जो है वो एक बेसिक रॉ मटीरियल है फोटोसिंथेसिस का। फोटोसिंथेसिस क्या प्रोसेस है जिसकी वजह से जो एक प्लांट है वो अपना खाना बनाता है, अपना न्यूट्रिशन बनाता है। तो अगर आप पानी नहीं देंगे तो फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा, फोटोसिंथेसिस नहीं हो पाएगा तो प्लांट अच्छी तरीके से ग्रोथ नहीं कर पाएगा। देखिए आप ये मेरे दोनों प्लांट्स देखिए, इसमें नई लीफी ग्रोथ भी आपको देखने को मिलेगी, बड्स भी आपको देखने को मिलेंगी। यहाँ पे भी नई नई शूट्स आ रही हैं, देखिए ये दो शूट्स नीचे हैं और ये दो शूट्स यहाँ पे भी हैं, ऊपर फ्लावर भी आ रहा है। तो इसका मतलब प्लांट बिल्कुल ठीक कंडीशन में है। मैंने ये थोड़ी सी ऊपर से गुड़ाई भी कर देता हूँ, जिससे क्या होता है कि जो रूट्स होती हैं उसको थोड़ी सी ऑक्सीजन मिल जाता है और एरेशन इंप्रूव होती है मिट्टी की। तो ये कुछ चीज़ें हैं छोटी छोटी, अगर आप अपने गुलाब के पौधे पे फॉलो करेंगे तो बहुत बढ़िया तरीके से आपका गुलाब का पौधा ग्रोथ करेगा। तो ये थी जी पानी की बात। अब दूसरी चीज़, गलती क्या करते हैं लोग पानी देते टाइम, वो इम्प्रॉपर वाटरिंग करते हैं। इम्प्रॉपर वाटरिंग या थोड़ा डेली जो है थोड़ा थोड़ा सा आधा आधा डब्बा या थोड़ा पाइप से ऊपर ऊपर हल्का सा पानी दे दिया गुलाब को और हो गया। डेली करते हैं ये गलती, ऐसा नहीं करना होता। आपने गुलाब को पानी पानी जो देना है उसका देने का एक तरीका है। वो कैसे, आपने दोनों पौधों में ऑब्जर्व किया होगा कि ऊपर तकरीबन एक एक इंच की जो गमले की स्पेस है वो मैंने खाली छोड़ी है। वो क्यों छोड़ी है? क्योंकि जब कभी मैं इन पौधों को पानी देता हूँ, इन जगह को पूरा का पूरा पानी से भर देता हूँ। इसको कहते हैं डीप वाटरिंग। अच्छे से अपने गुलाब को पानी देना, शैलो वाटरिंग नहीं करना। इससे क्या होता है कि जब पानी ऊपर तक भर जाता है, धीरे धीरे रिस्क के नीचे तक अवेलेबल हो जाता है मॉइस्चर। तो प्लांट को क्या सिग्नल मिलता है कि नीचे तक मॉइस्चर अवेलेबल है, क्यों ना मैं अपने रूट्स वहां तक ग्रो करूं और वो मॉइस्चर को एब्जॉर्ब करूं। इस प्रोसेस में क्या होता है कि आपका जो प्लांट का रूट सिस्टम है वो इतना एक्सटेंसिव ग्रो हो जाता है, इतना बढ़िया हो जाता है कि आपका जो प्लांट की ओवरऑल हेल्थ होती है और जो क्वालिटी होती है वो बहुत बढ़िया होती है। और ऊपर आपको जितनी स्ट्रॉन्ग जड़ें होंगी उसका रिजल्ट आपको ऊपर पौधे में देखने को आराम से मिल जाएगा। दोनों प्लांट्स के सामने आपके आपके सामने है दोनों पौधे।
तो ये होती है डीप वाटरिंग। डीप वाटरिंग का भी आप ध्यान रखिए। अब बात आती है फर्टिलाइजर के बारे में। देखिए, गुलाब का जो प्लांट है वो एक डिमांडिंग प्लांट है, जैसा कि मैं बार बार बोल रहा हूँ, तो इनको फर्टिलाइजर्स की जो ज़रूरत होती है वो भी काफ़ी होती है। तो दो तरीके के फर्टिलाइजर्स आते हैं, ऑर्गेनिक और केमिकल। ऑर्गेनिक जैसा कि मैंने आपको बोला, नीम कली की खाद, वर्मी कंपोस्ट या गाय के गोबर की खाद, अब ये सब ऑर्गेनिक मैन्योर तीन महीने में एक बार डाल सकते हैं, क्योंकि ये स्लो रिलीज फर्टिलाइजर्स होते हैं तो धीरे धीरे न्यूट्रिशन इनका मिट्टी में जाता रहता है। अब आते हैं फास्ट रिलीज फर्टिलाइजर्स जो होते हैं केमिकल। सारे केमिकल नहीं होते, कुछ ऑर्गेनिक भी होते हैं। तो पहला एक फर्टिलाइजर होता है एनपीके फर्टिलाइजर। एनपीके कोई भी आप नाइनटीन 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 या ट्वेंटी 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 इक्वल रेशो का एनपीके जो फर्टिलाइजर आता है वो अपने गुलाब के पौधों में डाल सकते हैं। एनपीके से मेरा मतलब जो होता है वो है नाइट्रोजन, फॉस्फोरस और पोटेशियम। ये मैक्रो न्यूट्रिएंट्स हैं, मेन न्यूट्रिएंट्स हैं जो आपके हर प्लांट को, सिर्फ गुलाब नहीं, हर प्लांट को चाहिए। अगर आप गुलाब में फ्लावरिंग बहुत ज़्यादा चाहते हैं तो एक ऐसा फर्टिलाइजर दीजिए जिसमें फॉस्फोरस की कंटेंट ज़्यादा हो, जैसे कि के की जो अपना है एनपीके में फॉस्फोरस की जो पोटेशियम वो रिक्वायरमेंट है या वो जो कॉम्पोजिशन है वो ज़्यादा हो, तो ऐसा एनपीके, ऐसे रेशो का एनपीके आप यूज कर सकते हैं। दूसरे फर्टिलाइजर का नाम है जी liquid seaweed fertiliser. Liquid seaweed fertiliser एक ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर है जिसमें 61 माइक्रो न्यूट्रिएंट्स होते हैं जो आपके गुलाब को बहुत अच्छी तरीके से ग्रोथ करने में मदद करेंगे। तो लिक्विड सीवीड फर्टिलाइजर भी आप दे सकते हैं। देखिए, इन दोनों को देने का तरीका पानी के साथ मिक्स करके है। एनपीके जब आपने देना है तो पाउडर फॉर्म में एनपीके लाना है, एक लीटर पानी में एक चम्मच एनपीके डालना है, उसको अच्छे से डिजोल्व करना है। उसको जब मिला लोगे तो सौ डेढ़ सौ एम एल का जो फर्टिलाइजर है, सौ डेढ़ सौ एम एल उस एक लीटर में से जो फर्टिलाइजर बनेगा वो हर पंद्रह से बीस दिन में अपने गुलाब के पौधों में डायरेक्टली आप सॉइल में दे सकते हैं। ऐसे ही लिक्विड सीवीड के साथ करना है, लेकिन लिक्विड सीवीड पाउडर फॉर्मेट में नहीं आता, वो आता है कोल्ड कंप्रेस्ड कॉन्सेंट्रेट फॉर्म में। तो कॉन्सेंट्रेट एक एम एल लेना है, एक लीटर में उसको डाइल्यूट करना है और वो जो एक लीटर का फर्टिलाइजर तैयार हो जाए उससे सौ से डेढ़ सौ एम एल पानी आपने पंद्रह से बीस दिन में अपने गुलाब के पौधों में ऊपर स्प्रे भी कर सकते हैं पत्तियों पे और डायरेक्टली सॉइल में भी अप्लाई कर सकते हैं। तो ये होगी फर्टिलाइजर तक की बात। अब आती है एक और इंपॉर्टेंट बात, वो है आपका पेस्टिसाइड्स। वो है गुलाबों में किसी तरीके की अगर कीड़े मकोड़े अगर लग रहे हैं तो देखिए गुलाब जब कभी भी आप नर्सरी से लेके आएँगे तो आपको हमेशा स्पाइडर माइट का अटैक अपने गुलाब में मिलेगा, क्योंकि स्पाइडर जब गुलाब की पोजीशन थोड़ी सी चेंज होती है, जब एक ग्रोइंग कंडीशन चेंज होती है, जैसे नर्सरी में एक अलग एनवायरनमेंट मिलता है और जब आप इसको अपने गार्डन में लगाते हैं घर के, तो थोड़ा सा अटैक, थोड़ा सा वीक आपका प्लांट होता है, तो उसमें स्पाइडर माइट्स का अटैक होता ही होता है। कुछ नहीं करना, एक ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का नाम बता रहा हूं जो आपने अपने प्लांट में स्प्रे करना है अगर स्पाइडर माइट का अटैक होता है, उसका नाम है neem oil concentrate. Neem oil concentrate क्या करता है, एक ऑर्गेनिक फंजीसाइड पेस्टिसाइड की तरह काम करता है और प्लांट को बिल्कुल नुकसान नहीं पहुंचाता जो हार्मफुल केमिकल्स वाले पेस्टिसाइड इंसेक्टिसाइड्स पहुंचाते हैं। तो ये ऑर्गेनिक है, इस, ये भी कोल्ड कंप्रेस्ड फॉर्मेट में आता है।
आपने इसको एक एम एल एक लीटर पानी में अच्छे से डाइल्यूट करना है और वो जब वो तैयार हो जाए, वो सौ से डेढ़ सौ एम एल अपने पत्तियों पे पंद्रह से बीस दिन में रेगुलरली स्प्रे कर दीजिए, किसी भी तरीके के कीटाणुओं का अटैक नहीं होगा। दूसरी एक चीज़ होती है, वो है ट्रांसप्लांट शॉक। ट्रांसप्लांट शॉक में क्या होता है, जब जैसे मैंने बोला कि ग्रोइंग कंडीशन बदलती है तो जो पौधे के पत्ते होते हैं वो पीले पड़ने शुरू हो जाते हैं। इसको ट्रांसप्लांट शॉक कहते हैं। प्लांट एक तरीके के स्ट्रेस में आ जाता है, जिसकी वजह से उसकी पत्तियाँ जो है वो पीली पड़नी शुरू हो जाती हैं। तो घबराने की बात नहीं है, ये बिल्कुल नेचुरल सिम्टम होता है हर प्लांट में, सिर्फ गुलाब की बात नहीं कर रहा, हर प्लांट में ये एक नेचुरल सिम्टम होता है, तो इसे डरने की जरूरत नहीं है। आप अपने पौधे को छोड़ दीजिए, वो अपने आप रिकवर करेगा और अच्छी ग्रोथ करनी शुरू कर देगा। इसमें अगर आपने कीड़े मकोड़ों को जड़ों में लगने से बचाना है तो एक नीम खली की खाद भी आती है, नीम खल की खाद आती है, वो क्या करती है, वो भी ऑर्गेनिक फंजीसाइड की तरह काम करती है। उसको मिट्टी में रेगुलरली अगर आप डालेंगे तो किसी भी तरीके का फंगल अटैक जो है गुलाब के पौधों में नहीं होगा, क्योंकि गुलाब के पौधों में फंगल अटैक्स भी बहुत कॉमन होते हैं। तो नीम खली की खाद अगर रेगुलरली सॉइल में पड़ी रहेगी तो किसी तरीके का फंगल अटैक पौधे में नहीं होगा। तो ये बेसिक लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट rose gardening की टिप्स मैंने आपको बताई, जो अगर आप अपने गुलाब के पौधे में फॉलो करेंगे तो आपका प्लांट इन्हीं पौधों की तरह बहुत बढ़िया ग्रोथ करेगा और बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपका प्लांट बिल्कुल हेल्दी रहेगा। तो बताइए कमेंट करके आपको वीडियो कैसी लगी, और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करिए, और अगर मेरे चैनल के साथ आप अभी तक नहीं बने हैं, ये वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ SUBSCRIBE करना ना भूलें। थैंक यू फ्रेंड्स, अपना बहुत सारा ध्यान रखिए। Thank you.